चार कैरेक्टर ने मिलकर मुझे नीचे गिरा दिया है और वो मुझे बाहर निकालने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हो रहा है और मुझे लगता है वह यहाँ से चला भी जाएगा। और ये क्या, इसने तो सच में ऊपर से पूरी तरीके से इसे क्लोज कर दिया। अब हम लोग बाहर कैसे जाएंगे? मेरे पास पिकैक्स भी नहीं है। अगर पिकैक्स होता तो हम लोग सेल को ब्रेक करके बाहर जा सकते हैं, लेकिन वेट, यहाँ पर मुझे एक रैबिट दिखा है। मैं एक काम कर सकता हूँ, मैं इसे पोटैटो फटाफट से दे देता हूँ। मैं इसे देता हूँ फटाफट से, पोटैटो मैंने दे दिया है, क्या पता ये मेरी मदद कर दे। और ये खा चुका है, अब ये हमारा पेट बन चुका है। और ये क्या, इसने तो कमाल कर दिया, यहाँ खुफिया रास्ता है, यहाँ से हम लोग निकल सकते हैं। तो चलो फटाफट चलते हैं। ये रैबिट मुझे कहीं का रास्ता दिखा रहा है, तो जैसे जैसे ये मुझे रास्ता दिखा रहा है ठीक उसी तरीके से हम लोग को आगे बढ़ते जाना होगा। रैबिट यहाँ रुक गया और सामने एक शॉर्ट है, तो क्या करते हैं फटाफट शॉर्ट लेते हैं, क्योंकि इस रैबिट ने कहा मुझे शॉर्ट लेने के लिए। शॉर्ट उठाते हैं और फाइनली गाइस मैंने शॉर्ट ले लिया है। इससे कुछ तो होने वाला है। ओके, और मेरे अंदर चेंज होने लगा अपने आप। और ये क्या, मैं तो एक प्रिंसेस यहाँ बन चुका हूँ। ऑल राइट, ये स्वॉर्ड काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। इसका मतलब ये स्वॉर्ड किसी राजा का है। जैसे मैंने इसे अपने हाथों में उठाया तो मैं बन चुका हूँ राजा। ऑल राइट, हम लोगों को यहाँ से निकलना पड़ेगा। ऊपर से अभी भी क्लोज है, हम लोग कैसे निकलेंगे? और ये क्या, वो चारों देखकर पूरी तरीके से हैरान हो गया है और वो चारों के चारों सिर्फ मुझे ही देखे जा रहा है। उसने सोचा था कि इसके अंदर तो उसने किसी और को गिराया था, लेकिन इसके अंदर किंग कैसे आ गया? ऑल राइट, यानी कि हम लोग क्वीन के शेप में है, लेकिन ये किंग का शॉट है। ऑल राइट, और ये भी नीचे आएगा, देखते हैं क्या होता है, ताकि ये मुझे यहाँ से बाहर निकाल सके। ये तो कमाल हो गया, इस रैबिट ने कमाल कर दिया। अब देखते हैं ये लोग क्या करता है। सबसे पहले एक आया, दो या तीन आया, और ये चारों के चारों कैरेक्टर यहाँ आ चुका है और हम लोगों को यहाँ से निकलना होगा। यानी कि ये चारों कैरेक्टर मुझे यहाँ से निकालने के लिए आया है और यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता इन चारों को भी नहीं पता था, इसीलिए यह जानबूझकर नीचे कूद चुका है। इसके पास लेडर भी नहीं है। और ये क्या, मैं तो और नीचे आ गया। और जब मैं इसके बारे में इन चारों से पूछता हूँ तो इसने कहा इसके बारे में इसे कुछ भी आइडिया नहीं था और मेरा हार्ट काफ़ी ज़्यादा कम हो गया। लेकिन हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास पहले से ही थ्री पोटैटो है, इसकी मदद से हम लोग अपने हार्ट को ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये रहा मेरे सामने डोर, तो मैंने इन सबको बोल दिया है कि इस डोर को ब्रेक करने के लिए अगर इन सब से नहीं होगा तो हम लोग अपना किंग का स्वॉर्ड यूज़ करेंगे, क्योंकि वह स्वॉर्ड मोस्ट पावरफुल है। देखते हैं क्या होता है। ये लोग अपना काम करने में लग गया है और इससे नहीं हुआ, अब ये दूसरा कर रहा है। और ये क्या, दूसरा वाला भी हार चुका है। मैं ट्राई कर सकता हूँ और देखेंगे क्या ये शॉट सच में काम करता है या फिर नहीं। तो सीधा वॉर करते हैं, उसके पास जाएंगे और देखेंगे। और ये क्या, ये तो सच में यह स्वॉर्ड काम करता है। इस स्वॉर्ड में सच में कुछ ना कुछ मतलब अंदर का पावर है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ये स्वॉर्ड है। तो फटाफट चलते आगे की तरफ। और हम लोग यहाँ से कैसे बाहर निकलेंगे अभी तक मुझे कंफर्म नहीं पता है। जैसे जैसे रास्ता जाएगा ठीक उसी तरीके से हमें आगे जाना होगा। ऑल राइट, यहाँ पर तो एक ट्रैप जैसा मुझे लग रहा है और सबसे पहले एक कैरेक्टर जाने के लिए तैयार हो चुका है। ये गया उस तरफ और ये आसानी से जा रहा है और ये जल गया और ये जलकर नीचे गिर गया मैन। और ये दूसरा कैरेक्टर जा रहा है, तो देखते हैं क्या सीन होता है। दूसरा कैरेक्टर भी मारा गया। अब सिर्फ यहाँ दो ही कैरेक्टर बचा है और एक हम बचे हैं। हम तीनों को यहाँ से निकलना होगा, तो अच्छी तरीके से निकलेंगे। ये तो अंदाज़ा हो गया कि यहाँ पर ट्रैप लगा हुआ है। ऑल राइट, यहाँ पे वो कैरेक्टर आ चुका है दोबारा से स्पॉन होके, और मुझे नहीं पता ये कैसे स्पॉन हो गया। तो फटाफट चलते हैं, इस पर जंप करके चलेंगे। जैसे जैसे यहाँ पे रास्ता बना हुआ है ठीक उसी तरीके से हम लोग को आगे बढ़ना होगा। यहाँ आ चुके हैं और हमारे पीछे पीछे सारे कैरेक्टर आ रहा है। आधा दूर तो हमने इस सफ़र को तय कर लिया, लेकिन आधा और बचा हुआ है। तो एक काम करते हैं, जल्दी से जंप करके निकलते हैं। ऑल राइट, इस बार मेरी ही बारी है और ये दोनों डर रहा है। मुझे लगता है इन दोनों को यहाँ से निकालना चाहिए। एक और बचा है, ये काफ़ी ज़्यादा डर रहा है, तो देखते हैं क्या सीन होता है। ऑल राइट, यहाँ पे सारे कैरेक्टर आ चुका है हमारे पीछे पीछे और मुझे नहीं पता ये स्पॉन होकर यहाँ कैसे आ गया। मुझे लगता है यह इसी केव के अंदर स्पॉन हुआ होगा, मुझे ऐसा लगता है। ऑल राइट, यहाँ आ चुके हैं। मैं एक कैरेक्टर के सर पे बैठ चुका हूँ ताकि हम लोग आसानी से निकल सकें। और मैंने पोटैटो खा लिया, मेरे पास सिर्फ एक ही पोटैटो है। ओपन करते हैं डोर को, ओपन कर लिया और ये वही डोर है जिसकी मदद से हम लोग बाहर जाएंगे और बाहर जाने के बाद देखेंगे क्या नज़ारा होता है, क्या हम लोग वहाँ पहुँचते हैं जहाँ से आए थे। तो फाइनली गाइस हम लोग बाहर आ चुके हैं। यह जो Rajmahal है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, यानी कि इसके अंदर जाने का रास्ता था लेकिन बाहर आने का रास्ता बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। ओके, ये सब भी बाहर निकल के अपने आप को अच्छा फील कर रहा है। वैसे अभी तक हम लोग किंग बने हुए हैं तो हम लोग को टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। यहाँ पर एक नॉर्मल हॉर्स है, चेस्ट चेक करते हैं। चेस्ट के अंदर से मुझे लेंस मिला है और मुझे नहीं पता है आखिरकार इस लेंस का हम लोग क्या करेंगे। यह कोई देखने वाला लेंस नहीं है, यह कोई अलग ही लेंस है और मुझे भी इस लेंस के बारे में नहीं पता है। और वेट, और Rajmahal जो में जो काम करता है ये किंग जैसा ही कपड़े पहनता है और ये बोल रहा है कि हॉर्स लाने के लिए, तो चलो फटाफट से हम लोग भी हॉर्स ले आते हैं ताकि इसे मुझ पर शक बिल्कुल भी ना हो। अगर मेरा कैरेक्टर किंग से हट गया तो बहुत बड़ी मतलब प्रॉब्लम हो जाएगा। हम जो प्रिंसेस बने हुए हैं, अगर ये गेटअप हमारा बदल गया तो ये लोग हम लोग को अच्छी तरीके से कुटाई कर देगा और मुझे यहाँ से मतलब कहीं और भेजा सकता है। इसीलिए हम लोगों को संभल के रहना पड़ेगा। हमें अपना जो ड्रेस है उसे हम लोग कभी भी नहीं उतारेंगे। ऑल राइट, चलो फटाफट से हॉर्स को अपने काबू में करते हैं और देखते हैं क्या सीन होता है। लेकिन ये हॉर्स काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, यह किसी की सवारी बनने के लिए तैयार नहीं है, मतलब किसी को अपने ऊपर बैठने नहीं देता है और जो भी बैठता है उसे नीचे फेंक देता है। अब मुझे कुछ दिमाग लगाना होगा कि हम लोग कैसे इस हॉर्स को काबू कर सकते हैं। चेस्ट में से मुझे मिल चुका है एक रेड एप्पल। ऑल राइट, यहाँ पर काफ़ी सारा रेड एप्पल है, छः सात रेड एप्पल था तो मैंने ले लिया है। इसे हम लोग ब्रीड करा देते हैं और जैसे मैंने इसे खिलाया और ये अपने आप को मतलब पूरी तरीके से सर झुका कर बैठ गया है। अब मैं इसके ऊपर बैठ सकता हूँ। तो फाइनली यह हॉर्स हमारे कंट्रोल में आ चुका है। मुझे लगा था इतनी आसानी से यह हॉर्स हमारे कंट्रोल में नहीं आएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। यह हॉर्स अब हमारे कंट्रोल में आ चुका है। अब हम लोग जहां चाहेंगे इस हॉर्स को वहां ले जा सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। लेकिन मेरा जो फ्रेंड है, मतलब अब फ्रेंड बन ही चुका है, ये उस घोड़े को अभी तक भी काबू नहीं कर पाया है। तो फाइनली गाइस हम लोग आ चुके हैं राजमहल के अंदर। यहाँ पर तो बहुत सारा खाना है, हमें कभी भी खाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब खाना का टेंशन लेना ही नहीं ले। देख रहे हो कितना ज़्यादा, मतलब क्या ही बेहतरीन बेहतरीन खाना है। मेरा बस चले तो मैं हमेशा यहाँ खाता ही रहूँ। काफ़ी ज़्यादा कमाल का ये सीन है। और ये जो राजमहल में काम करता है, जो कि राजा का पूरी तरीके से सारा काम संभालता है, ये कितना ज़्यादा मज़ा कर रहा होगा मैन। मुझे लगता है यहाँ पे और भी मुझे खाना लेना चाहिए और हम लोग कुछ खाना लेकर भी जाएंगे। तो मैं मज़ा से बैठ जाता हूँ और तभी मैं टावर पे आ जाता हूँ, क्योंकि उन लोगों को मुझ पे थोड़ा थोड़ा शक हो गया था, इसीलिए मैं भागकर टावर पर आ चुका हूँ। वो सारे के सारे कैरेक्टर आपस में कोई डिस्कशन कर रहा है और कौन सा ये डिस्कशन कर रहा है मुझे इसके बारे में नहीं पता है। ये कुछ तो करने वाला है और हम लोग नीचे नहीं जाएंगे क्योंकि हो सकता है कि मेरी असलियत उसे पता चल गया हो, इसीलिए हम लोग उसके सामने नहीं जाएंगे। नीचे चार पांच कैरेक्टर है और हम अकेले, उसका सामना करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि उस किंग का स्वॉर्ड अभी भी मेरे पास है। हम लोग चाहें तो सारे कैरेक्टर को एक एक करके किल कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा हम लोग को आगे के वीडियो में मज़ा आने वाला है, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। ऑलराइट, ये लोग अभी तक कुछ सोच रहे हैं, लेकिन ये क्या, इसने तो पेड़ को एक सेकेंड के अंदर ही बना लिया। और जिस तरीके का स्ट्रक्चर है मुझे लगता है ये इसके ऊपर चढ़कर आएगा। तो अगला पार्ट काफ़ी ज़्यादा कमाल का होगा। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले।